अगर आप हमारे All4U चैनल पर पहली बार आए हो तो हो सके तो हमारे All4U चैनल को सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल पर आप देख सकेंगे टीवी, वाशिंग मशीन, रेफरिजरेटर, मोबाइल, घडी, शूज, होम अप्लैंसेज, इत्य अधिकी अन्बॉक्सिंग, इनके रिव्यूज और इनके बारे में अधिकी जानकारी इस वीडियो में आप देख सकेंगे गोद्रेज स्प्लिट इन्वर्टर एर कंडिशनर मोडेल नंबर GIC-12TINV-3RWQH के फीचर्स, स्पेसिफिकेशन्स और एक साल इस्तमाल करने बात की इसकी स्थिति इसके साथ साथ हम देखेंगे गोद्रेज के कुछ लेटेश लॉंच इन्वर्टर एसी के मोडेल्स और एर कंडिशनर के बारे में कुछ महत्वपूर्ण जानकारिया यह है गोद्रेज इन्वर्टर एसी मोडेल नंबर GIC-12TINV-3RWQH यह एसी एक टन कैपेसिटी का है रूम के साइज के अनुसार एर कंडिशनर की कैपेसिटी होनी चाहिए एसी की कैपेसिटी 9x10ft रूम के लिए 1 टन 10x11ft साइज के रूम के लिए 1.2 टन 10x15ft रूम के लिए 1.5 टन और 10-20 feet size वाले room के लिए 2 टन की होनी चाहिए room size के अनुसार capacity वाला AC लेने पर ही आपको AC का best cooling effect मिलेगा इस indoor unit पर यहाँ AC के बारे में कुछ details दी गई है जैसे कि इसका model number GIC 12 TINV RWQH cooling capacity और electricity consumption इस AC में variable speed compressor दिया गया है variable speed compressor energy save करने के लिए अच्छा होता है इस AC में heat pump नहीं दिया गया है heat pump ठंडी के दिनों में room को गरम रखने का काम करता है company का कहना है कि इस AC में 100% copper coil का इस्तमाल किया गया है air conditioner में copper coil हो तो अच्छा होता है क्योंकि copper यह aluminum से ज़्यादा strong और टिकाउ होता है aluminum coil damage होने पर हमें उसे replace करना पड़ता है पर copper coil damage होने पर हम उसे repair भी कर सकते है इसलिए हो सके तो ज़्यादा तर copper coil वाले AC ही लेने चाहिए इस AC के compressor पर 7 साल की warranty दी गई है company का दावा है कि यह AC काम करते वक्त आवाज नहीं करता है पर वास्तविक्ता में यह AC थोड़ा बहुत आवाज तो करता ही है इस AC के लिए आपको stabilizer लगाने की ज़रूरत नहीं है इस AC में eco-friendly refrigerant का इस्तमाल किया गया है जो power saving करता है company का कहना है कि यह AC एक साल में 724 units electricity की बचत करता है inverter AC electricity कम इस्तमाल करते है जिसकी वजह से AC का electricity bill कम आता है यह है इस गोद्रेज inverter AC का outdoor unit इसका weight 29.5 kg है यह outdoor unit additional exterior grill के साथ आता है जो outdoor unit के internal components को maximum सुरक्षा प्रदान करता है यह है इस AC का remote यह medium size का compact remote है इसके top पर LED display दिया गया है जिसके मदद से हम AC की setting कर सकते है यह middle में जो red symbol button दिया गया है इसकी मदद से आप AC को चालू या बंद कर सकते है mode button की मदद से आप cool mode, hit mode, dry mode या auto mode सिलेक कर सकते है AC को हमेशा हो सके तो full mode पर ही रखना चाहिए fan button को दबाने पर AC से fan की तरह normal हवा मिलेगी swing button का इस्तमाल करके AC के fin को horizontally up या down मू कर सकते है turbo button दबाने के बाद AC रूम को जल्दी ठंडा कर देता है slip button इस्तमाल करने पर AC हमने set किये हुए temperature पर जाकर बंद हो जाता है इस up down arrow key का इस्तमाल करके हम AC का temperature कम या जादा कर सकते है clock button का इस्तमाल करके remote पर दी गई घड़ी का time set कर सकते है i fill button का इस्तमाल करने पर AC अपने आप ही room में मौजूद logo का और room का temperature जानकर automatically उस हिसाब से AC का temperature set कर लेता है light button का इस्तमाल करके indoor unit पर दिये गए LED display screen को चालू या बंद कर सकते है इस Godrich split inverter model number GIC 12TINV3RWQH air conditioner को एक साल तक इस्तमाल किया गया है इस एक साल में इसकी performance काफी अच्छी है एक साल में अब तक इस AC में कोई भी problem नहीं आया है इस AC का powerful compressor room को जल्दी ठंडा कर देता है inverter AC होने की वजह से यह electricity भी कम इस्तमाल करता है सब कमपनिया हर साल AC के नए नाम वाले models launch करते हैं पर इनके features और specifications पुराने AC के जैसे ही होते है यह कमपनियों की एक marketing trick होती है इस Godrej Inverter GIC 12 TINV 3 RWQH AC के भी new updated AC models market में उपलब्द है आप चाहे तो इन्हें भी खरी सकते है जैसे की Godrej 1 TIN inverter AC model number GIC 12 FTC3 WSA Godrej 1.5 TIN inverter AC model number GIC 18 RINV 3 WQR Godrej 1.5 TIN inverter AC model number GIC 180 TC3 WSA आप आपके जरूत के अनुसार इन में से जो भी air conditioner सस्ते में मिल जाए वह खरिद लीजिए इन सब की features और specifications लगभग एक समान ही है इन सारे Godrej Inverter Air Conditioner की link वीडियो के नीचे description box में दी हुई है आप वहाँ पर जाकर इनकी price, feature और specification चेक कर सकते है तो इस वीडियो में बस इतना ही आपको हमारा वीडियो कैसे लगा like कीजिए, comment कीजिए, share कीजिए और हो सके तो हमारे All4You चैनल को subscribe कीजिए take care, have a good day